नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। दो मुख्यमंत्री हैं देश में ऐसे, हालांकि हैं तो तीन, लेकिन दो मुख्यमंत्री ऐसे हैं जो बड़े राज्यों के मुख्यमंत्री हैं, जो बॉर्डर स्टेट के मुख्यमंत्री हैं, और दोनों जगहों पर कानून व्यवस्था की स्थिति खराब है। लेकिन ये दोनों मुख्यमंत्री केंद्रीय गृह मंत्री amitshah और प्रधानमंत्री से मुँह चुराते घूम रहे हैं। ये दोनों मुख्यमंत्री संघीय ढांचे का जो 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 अपेक्षा है या जो स्टैंडर्ड है या कहें कि जो जो संवैधानिक व्यवस्था है उसका भी मजाक उड़ा रहे हैं। केंद्र और राज्य का संबंध ये दो हाथ से बजने वाली ताली है। दोनों के प्रयास से ये संबंध सुधरते हैं। जब 2014 का बीजेपी का इलेक्शन मैनिफेस्टो बन रहा था तो उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बात रखवाई थी जिसको कहते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। उन्होंने कहा था, कहा ही नहीं था, उनका मानना है, क्योंकि वो मुख्यमंत्री के रूप में काम कर चुके हैं, इसलिए उनका अनुभव भी कहता है कि देश का विकास तभी हो सकता है जब केंद्र और राज्य मिलकर काम करेंगे। अगर दोनों अलग-अलग दिशा में चलेंगे, दोनों अपने अपने रास्ते पर चलेंगे, तो फिर देश को आगे ले जाना मुश्किल हो जाएगा। तो जितना योगदान या जितना प्रयास केंद्र सरकार का होना चाहिए देश के विकास में, उससे कम राज्यों का नहीं हो सकता। राज्यों की बड़ी भूमिका है और जब सब राज्य मिलते हैं और केंद्र के साथ हाथ मिलाकर चलते हैं तो ताकत कई गुना बढ़ जाती है। अब कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का सबसे बड़ा, उसकी ज़रूरत, सबसे बड़ी ज़रूरत यह है, सबसे बड़ी मांग यह है कि आपस में दोनों का संवाद हो, समय-समय पर मुद्दों पर चर्चा हो और उनका हल निकालने का सामूहिक प्रयास किया जाए। ऐसे ही एक प्रयास के लिए 27 से, यानी कल 27 October से दो दिन का एक मंथन शिविर आयोजित किया गया है हरियाणा के सूरजकुंड में। और इस मंथन शिविर में किनको बुलाया गया है, इसकी अध्यक्षता करेंगे केंद्रीय गृह मंत्री amitshah। 28 तारीख को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। जो जिनको बुलाया गया है, सारे प्रदेशों के गृह मंत्रियों और केंद्र शासित क्षेत्रों के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनको बुलाया गया है। इसके अलावा राज्य के डीजीपी यानी डायरेक्टर जनरल पुलिस और गृह सचिव होम सेक्रेटरी, इनको भी बुलाया गया है। क्यों बुलाया गया है? एक एक्शन प्लान बनना है। जो पंच प्रण की घोषणा की थी प्रधानमंत्री ने लाल किले से, उसको लागू करने के लिए 2047 तक देश को किस दिशा में कहाँ ले जाना है, उसके लिए क्या प्रयास होने हैं, इसके लिए एक एक्शन प्लान बनना है। अब एक्शन प्लान बनना है तो केंद्र सरकार ये तो नहीं कर सकती है कि अकेले एक्शन प्लान बनाए और राज्यों से कह दे आपको लागू करना हो लागू कीजिए, नहीं करना हो मत कीजिए। तो इसीलिए सभी सभी राज्यों का इसमें योगदान हो, इसके लिए ये बैठक बुलाई गई। इसमें मुद्दा क्या है? आंतरिक सुरक्षा, जो सबसे बड़ी बात है। और आंतरिक सुरक्षा का मामला है तो राज्यों की भूमिका और और जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि कानून व्यवस्था राज्य का विषय है, लेकिन जो बॉर्डर स्टेट हैं, जो सीमा से लगते हुए प्रदेश हैं, उनकी जिम्मेदारी थोड़ी और ज़्यादा होती है, क्योंकि उनको खतरा सीमा पार से होता है। वहाँ से आने वाली ड्रग की तस्करी, दूसरे सामानों की तस्करी, वहाँ से आने वाला आतंकवाद, वहाँ से आने वाले हथियार, गोला बारूद, इन सब की जो है वो चिंता, इन सब की चुनौती होती है। इस सम्मेलन में सभी मुख्यमंत्री, ज़्यादातर राज्यों में असल में क्या है कि गृह मंत्रालय मुख्यमंत्रियों के पास है, कुछ राज्यों में नहीं भी है, जैसे महाराष्ट्र में जो है गृह मंत्रालय देवेंद्र फडणवीस के पास है, जो डिप्टी सीएम है। लेकिन ज़्यादातर राज्यों में स्थिति ऐसी है कि गृह मंत्रालय मुख्यमंत्री के पास है। तो सारे राज्यों के गृह मंत्री आ रहे हैं, डीजीपी आ रहे हैं, होम सेक्रेटरी आ रहे हैं। उसके अलावा केंद्रीय गृह मंत्री तो होंगे ही, जितने सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उनके डायरेक्टर जनरल आएंगे। तो आप इससे इसकी गंभीरता को समझ लीजिए, इस, इस बैठक की गंभीरता को। इसमें दो मुख्यमंत्री नहीं आ रहे हैं जो अपने राज्य में गृह मंत्री भी हैं। कौन-कौन है? एक बिहार के मुख्यमंत्री nitishkumar, दूसरे पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamatabanerjee। दोनों ये मुख्यमंत्री, दोनों ये नेता प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से आंखें चुरा रहे हैं, भाग रहे हैं। nitishkumar के सामने शर्म का है मामला कि अभी-अभी छोड़कर गए हैं, प्रशंसा कर रहे थे, अब गाली दे रहे हैं। सामना कैसे करेंगे? सामने आएंगे तो बोलेंगे क्या? जो बोल रहे हैं सार्वजनिक रूप से उसके बाद कैसे कैसे आंख मिलाएंगे? तो लेकिन मामला इतने तक का होता तो मान लेते कि nitishkumar नहीं आ रहे हैं। nitishkumar अगर खुद नहीं आ रहे हैं तो मान लेते कि मामला इतना ही है, लेकिन इससे आगे का मामला है। वो अपने डायरेक्टर जनरल पुलिस को तो भेज रहे हैं, होम सेक्रेटरी को नहीं भेज रहे हैं। और mamatabanerjee इससे एक कदम आगे चली गई। mamatabanerjee खुद नहीं आ रही हैं, उन्होंने डीजीपी को भेजने से मना कर दिया, उन्होंने होम सेक्रेटरी को भेजने से मना कर दिया। किसको भेजा है? ADG, additional director general home guards, और जो दिल्ली में उनके रेजिडेंट कमिश्नर हैं उनको। इतनी महत्वपूर्ण बैठक है जिसमें चूंकि सूरजकुंड में ही दो दिन रहेंगे गृह मंत्री amitshah, इसलिए राज्यों के गृह मंत्रियों से, खास तौर से गृह मंत्रालय जिन मुख्यमंत्रियों के पास है उनसे अलग-अलग भी मिलेंगे कि अलग-अलग क्या समस्या है। इसके अलावा इसमें इस बात पर भी चर्चा होगी कि पुलिस मॉडर्नाइजेशन को कैसे आगे बढ़ाया जाए। इसकी भी चर्चा होगी कि साइबर क्राइम से कैसे निपटा जाए। इसकी भी चर्चा होगी कि जो ड्रग्स की तस्करी हो रही है उससे कैसे निपटा जाए।
और चूँकि पैरामिलिट्री फोर्सेस के लोग होंगे तो जो बॉर्डर स्टेट हैं, बिहार का जो है, बिहार की सीमा बांग्लादेश के इस हिस्से मिलती है और पश्चिम बंगाल की तो बड़ी लंबी चौड़ी सीमा है जो बांग्लादेश से मिलती है। वहाँ गायों की तस्करी से लेकर इंसानों की तस्करी तक सब कुछ होता है, बड़े पैमाने पर घुसपैठ होती है। तो वहाँ बीएसएफ और पुलिस में अगर तालमेल नहीं होगा तो इसको कैसे रोका जा सकेगा? इन सब मुद्दों पर चर्चा होनी है, लेकिन इन दोनों मुख्यमंत्रियों ने तय किया कि न तो ये जाएंगे और न इन ऐसे अधिकारी भेजेंगे जो गंभीरता से इसमें शामिल हो सके, शरीक हो सके। तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की तो बात ही छोड़ दीजिए, उसका सहयोग की तो बात ही छोड़ दीजिए, केवल शिकायत है कि केंद्र हमको इसका पैसा नहीं दे रहा है, केंद्र हमको उसका पैसा नहीं दे रहा है। केंद्र पैसा देता है तो इस स्कीम का पैसा दूसरी जगह खर्च होता है और दूसरी स्कीम का कहीं तीसरी जगह होता है। अगर आपकी गवर्नेंस ठीक नहीं है तो आपकी समस्याएं होंगी। फिर दोनों को इस बात का डर कि अगर कानून व्यवस्था का मामला उठेगा तो उनको जवाब देना पड़ेगा बहुत से सवालों का। अगर कोऑर्डिनेशन का मामला उठेगा स्टेट पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस के, तो उसमें उनको जवाब देना पड़ेगा। तो ये सवालों से भागने के लिए, सवालों से बचने के लिए इस बैठक में नहीं जा रहे हैं। mamatabanerjee की थोड़ी और मुश्किल है। mamatabanerjee पहले ऐसी बैठकों का जोर शोर से घोषणा करके बाइकॉट करती थी, बहिष्कार करती थी और इसका पॉलिटिकल माइलेज लेने की कोशिश करती थी कि हम बीजेपी से लड़ रहे हैं। पिछले कुछ समय से उनके ये कसबल जो ढीले पड़ गए, अब वो लड़ती हुई नहीं दिखती हैं, लेकिन वो दोस्ती करती हुई भी नहीं दिखना चाहती। उनको उनको लगता है कि अगर बैठक में आती हैं और अगर गृह मंत्री से बातचीत होती, सौहार्दपूर्ण वातावरण में बातचीत होती, तो चुनाव के दौरान जितनी गालियां दी थी, जितना कुछ बोला था, उसके बाद अगर इस तरह का व्यवहार सार्वजनिक होगा तो फिर बंगाल में उसका क्या मैसेज जाएगा? इस डर से। और nitishkumar के डर तो बहुत सारे हैं कि अगर अगर हंसकर बात करते हुए amitshah से दिख गए तो तेजस्वी और लालू किस तरह से रिएक्ट करेंगे, वहाँ जाकर बिहार पटना लौटकर क्या जवाब देंगे। ये तमाम सवाल हैं जिनका जवाब इनके पास नहीं है। इन जवाबों से भागने के लिए ये दोनों नेता आंतरिक सुरक्षा जैसे इतने गंभीर मसले की उपेक्षा कर रहे हैं, उस, उसके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। अगर पुलिस मॉडर्नाइजेशन होगा तो राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति सुधरेगी, तो उसका लाभ इन्हीं दोनों नेताओं को होगा। जो भी मुख्यमंत्री, जिसकी भी सरकार होगी, जिस पार्टी की भी सत्ता होगी, उसको फ़ायदा होगा। तो पुलिस मॉडर्नाइजेशन करना नहीं है और इस पर चर्चा भी नहीं करनी है।
तो इसलिए आप भागेंगे। दरअसल समस्या उन राज्यों के साथ, आप देखिए, ये केवल भाजपा शासित राज्य या भाजपा की जो विरोधी पार्टियां हैं उनकी, उनके शासित राज्यों का नहीं है, वरना तमिलनाडु से कोई क्यों आता, वरना कांग्रेस शासित राज्य से कोई क्यों आता। तो मामला कुल मिलाकर ये पार्टी और दलगत हित से ऊपर का मुद्दा है। आंतरिक सुरक्षा पूरे देश की सुरक्षा का सवाल है। उस वो ये कोई एक स्टेट, एक पार्टी, एक नेता या एक विचारधारा का सवाल नहीं है। लेकिन इन दोनों नेताओं को ऐसा लगता है कि ऐसा करके वो बीजेपी को सबक सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि इसके ज़रिए वो अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं, क्योंकि आंतरिक सुरक्षा को लेकर जब भी सवाल उठेंगे तो उसका जवाब राज्य सरकार से ही पूछा जाएगा। जिस तरह का दुनिया भर में आतंकवाद का माहौल है, जिस तरह से हमारा पड़ोसी देश आतंकवादियों को भेजता है, जिस तरह से हथियार भेज रहा है, जिस तरह से घुसपैठ की समस्या है, खासतौर से बंगाल में सबसे ज़्यादा है, बिहार में भी है घुसपैठ की समस्या, उसको रोकने के लिए क्या उपाय होना चाहिए? तो mamatabanerjee को तो घुसपैठ रोकना ही नहीं है, तो उसका उपाय क्यों सुनने आए? ये भी समस्या है। उनको गायों की तस्करी या, या जो पशुधन की तस्करी है उसको रोकना ही नहीं है। इसी तस्करी के आरोप में उनका एक नेता जो है, अनुव्रत मंडल जो है, जेल में है। इसके बावजूद भी उसको रोकने की कोशिश, उसको ख़त्म करने की कोशिश, ऐसा कोई इरादा नहीं है। जब कोई चीज़, कोई गलत काम रोकने का इरादा हो तब आप उसके उपाय ढूंढते हैं। जब उसको रोकने का इरादा ही नहीं हो तो उपाय नहीं ढूंढते हैं। इसी तरह से nitishkumar के लिए कानून व्यवस्था कोई मायने नहीं रखता, उनके लिए अब गवर्नेंस भी कोई मायने नहीं रखता। उनके लिए सिर्फ एक बात मायने रखती है कि लालू और तेजस्वी और आरजेडी खुश रहें। जब तक लालू जी का परिवार उनसे प्रसन्न है तब तक उनकी मुख्यमंत्री की कुर्सी है, और जब तक उनकी मुख्यमंत्री की कुर्सी है तो उनके लिए सारी दुनिया ठेंगे पर है, बाकी उनको किसी से कोई मतलब नहीं है। बिहार कहाँ जा रहा है, बिहार में कानून व्यवस्था की स्थिति क्या हो गई है, इस सबसे उनका कोई सरोकार है ये दिखाई नहीं देता। अगर है भी तो वो जो उनके एक्शन में दिखना चाहिए वो कहीं से दिखाई नहीं देता। तो कुल मिलाकर स्थिति है कि इन दोनों नेताओं ने, इन दोनों मुख्यमंत्रियों ने जो संदेश दिया है, जो बताने की कोशिश की है, वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की भावना के बिल्कुल उलट है। केवल इतने तक होता कि केंद्र से सहयोग नहीं करना है, बीजेपी की सरकार है इसलिए सहयोग नहीं करना है, तब भी एक बात होती। लेकिन आंतरिक सुरक्षा का मामला, आंतरिक सुरक्षा के मुद्दे पर भी अगर आप इस तरह का रवैया अपनाते हैं तो इसका मतलब सीधा है कि आपकी नज़र में प्रदेश और देश का हित बाद में है, आपका दलगत और व्यक्तिगत हित पहले है।
और ये किसी भी देश की डेमोक्रेसी के लिए, किसी भी देश के पार्लियामेंट्री सिस्टम के लिए और गवर्नेंस के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, समाज के लिए, किसी के लिए अच्छा नहीं। तो ऐसे में इन दोनों नेताओं का ये रवैया निश्चित रूप से निंदनीय है। तो ये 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 सम्मेलन जो है वो दो दिन का है, तो 27 को तो ये लोग नहीं आए, 28 को आएंगे, यानी आज ऐसी कोई संभावना नहीं है। जब अपने अधिकारियों को भेजने के मामले में इस तरह का रवैया है तो ये आएंगे इसकी कोई संभावना नहीं है। प्रधानमंत्री एड्रेस करेंगे पूरे जितने लोग आए हैं सबको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए, उसका जो लाभ मिल सकता था, गृह मंत्री से व्यक्तिगत मुलाकात का जो लाभ मिल सकता था प्रदेश के लिए, व्यक्तिगत नहीं, उस सबसे इन्होंने अपने प्रदेश को वंचित किया है, अपने प्रदेश के लोगों को वंचित किया है। तो इन लोगों को ये भी पता होना चाहिए कि मतदाता को सब दिखता है, उसको सब समझ में आता है, वो जवाब सिर्फ समय आने पर देता है। तो इन लोगों को कब तक और क्या जवाब मिलेगा, इसका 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 जवाब तो भविष्य के गर्त में छुपा है, तो भविष्य में ही पता चलेगा, तब तक तो इंतज़ार करना ही पड़ेगा। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।